heeramandi का पहला एपिसोड जो है वो एपिसोड एट होना चाहिए था और उसके बाद से आपने आगे एपिसोड चलानी चाहिए।
हम्म। कार्टराइट उसको पता है कि यार ये तवाइफ ने अभी इसने बिब्बो जान ने मारा उसको, ठीक है?
हम्म।
और बिब्बो जान की ही बहन है वो, वो अपना तो वो उसको क्यों बुला रहा है?
बहन है। आलम।
और ये भी नहीं कि वो किसी उसके लिए बुला रहा है कि मैं इसके साथ कुछ बुरा करूँगा या इसको मारूंगा, वो बना रहा अपने उसके लिए ही, तो वो क्यों बुला रहा?
हम्म।
में
तो एंड में लिखना चाहिए नो उस्ताद जी were harmed during this web series ऐसा नहीं लिख सकते हम।
ए, हाँ इम्बले मलिका जान का ही मलिका जान का ही बल्ला था और
बाप का भाई का बहन का सबका बदला लेगा तेरा फैज़ल तेरा आलम। तो ख़वातीन हज़रात वो दिन आ चुका है जिसका हम सबको इंतज़ार था। heeramandi एपिसोड एट यानी फाइनल एपिसोड का रिव्यू हम करने जा रहे हैं। मैं हुसैन और मेरे साथ मौजूद है हमेशा की तरह आपके दोस्त आपके प्यारे नए लुक के साथ Shahrukh Tariq. शाहरुख कैसे हैं आप? लुक के बारे में बताएं।
यार
<laughs>
लोग कुछ भी नहीं है, मैं एक चीज़ देख रहा था, मैं इन indreshmalik indreshmalik उनके आखिरी एपिसोड है जो उस्ताद जी हैं, मैं उनको शाउट आउट एक देना चाहूँगा कि वो वाहिद बंदे थे जिसकी परफॉर्मेंस अच्छी थी।
फुल जो है ना कॉर्पोरेट लुक में आए हुए हैं शाहरुख। ये कौन है? हाँ हाँ। <laughs> हाँ अप टू द मार्क थी।
हाँ यार उनके उनका सिंपल रोल भी नहीं था वो, ऑब्वियसली जिस तरीके का कैरेक्टर प्ले कर रहे थे।
थोड़ा सा ट्रांसजेंडर थोड़ा सा मीठा कैरेक्टर था उनका।
हाँ हम्म हम्म तो वो वाहिद कैरेक्टर था जो मुझे लगा कि यार जिसकी परफॉर्मेंस ऑब्वियसली उनकी भी थी, आपकी मलिका जान की जो कि आपकी हैं मनीषा
हाँ। हम्म। मनीषा जी। लेकिन पता है क्या, उस्ताद जी जो हैं, जिसका नाम आपने क्या बताया अभी, इंद्र indreshmalik, उन्होंने यार सख्तियाँ भी काफ़ी सही हैं, मतलब कार्टराइट की सख्तियाँ भी सही है उन्होंने।
indreshmalik <laughs> सख्ती तो नहीं वो उनके लिए।
फिर जो है <laughs> वो वो तो खुशी हुआ है।
<laughs>
फरीदन की सख्तियाँ गालियाँ सुनी हैं उन्होंने, मलिका जान की नफ़रतें सही हैं। एंड में जो है वो लोगों के धुतकारे सुनी है। एक बार तो सड़क पे कोई साइकिल वाला उनको मारते मारते बचा था, उनको वो गालियाँ दे रहे थे, उससे बचे हैं वो।
हाँ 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 और बड़ी एट एपिसोड एट के ऑब्वियसली उसमें इनकी डेवलपमेंट में
तो वो बेचारे बड़े डैमेज हुए हैं ड्यूरिंग दी वेब सीरीज़। हाँ तो एंड में लिखना चाहिए नो उस्ताद जी were harmed during this web series, ऐसा नहीं लिख सकते हम।
एक हाँ इसमें क्या था एपिसोड एट में इनकी एक बड़ी इम्पोर्टेंट रोल भी है जो डेवलपमेंट में उन्होंने रोल प्ले किया है, जो जहाँ लेके जाते हैं वो एक वो भी चीज़ भी थी।
हम्म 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 वैसा ही है। हम्म
लेकिन ये है कि हम देखते हैं कि भाई क्या देखते हैं,
हम देखते ये हैं कि भाई ताजदार साहब जो है वो इंतकाल फरमा चुके हैं और उनको ले जाया जाता है आलम को उनकी कब्र पर, ठीक है, क्योंकि आलम की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, कुछ बोल नहीं रही।
हम्म हाँ जी,
तो कहा ही जा रहा है कि जब वो कब्र पे जाएंगी तो उनका सदमा टूटेगा वहाँ से और वो कुछ ऐसा ही है।
वो सदमे में, हाँ। और वो होता है ऐसा, हम देखते हैं ऐसा होता है। उसके बाद वो दादी जान के पास भी जाती हैं और दादी जान भी उन्हें रिंग देती हैं, कहती हैं हाँ, और कहती हैं कि बस तुम आ गई, मैंने मैंने तुम्हें ये देना था, रिंग देनी थी, तो अब मैं अभी पीसफुली मैं जा सकती हूँ।
हम्म खुशखबरी सुनाती है दादी जान को, नन्ना ताजदार आने लगा है, मैं भी अब चैन से जा सकती हूँ। तो वहीं एक और कब्र खुदवा दी गई है यहाँ पर।
वो भी हैं। अब्बा को भी पता चलता है, क्योंकि ऑब्वियसली मैं ये सोचा था यार जब ताजदार को मारा तो अब्बा इतने जो है ना वो सख्त दिल या वो हो सकते हैं कि यार उन्होंने मरवाया या जो चीज़ है, लेकिन वो स्टोरी बनाते हैं, ठीक है, जो आपके कार्टेड उस कार्टेड में वो कहते हैं कि बागियों ने ही मारा,
हम्म मरवाया। अब्बा के साथ गेम हो गया ना मस्त।
आप ये देखें कि ब्रिटिश जो भी थे उन्होंने गेम कैसी खेली है। उन्होंने बंदा मार दिया और बाप को जाके झूठ कह रहे हैं कि भाई ये प्रोस्टिट्यूट्स जो थी, ये तवाइफ़ें जो थी, वो इतनी फाइनेंशियल हेल्प करते थे और रेबल्स के बाद वेपन आ गया था तो उन्होंने उसी वेपन से ताजदार को उड़ा दिया, सारा ब्लेम डाल दिया।
हम्म। हम्म। ताजदार को क्योंकि ये था कि उन्होंने पूरा प्लान बनाया कि यार आप लोग वो कहते तुम कहाँ थे? बोला कि वहाँ कुछ हो गया था इमरजेंसी हमें वहाँ जाना पड़ा और ये भी उन लोगों ने किया था प्लान था कि हम लोग डिस्ट्रैक्ट हों तो वो यहाँ पे जेल पहुँच के इसको मार दें ताकि ये कुछ उगल ना दे, हम लोग के नाम ना उगल दे, इसलिए उन्होंने मारा।
हम्म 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 हम्म। आप अंग्रेज़ों पे, ब्रिटिशर्स पे तो आप यानी आप भरोसा कर ही नहीं सकते।
हाँ।
और बहुत सारे लोगों ने जो भरोसा किया उसका अंजाम देख लिया, ताजदार जैसी हालत हो गई सबकी।
बिल्कुल। बिल्कुल, तो ये चीज़ होती है। दूसरा ये फिर ये सारे नवाब मिल के बैठ के फाइनल बैठते हैं, कहते हैं कि भाई हम लोग heeramandi से अपना ताल्लुक़ ख़त्म करते हैं।
नहीं जाएंगे। उसकी वजह भी यही है कि ब्रिटिशर्स को दिखाना है कि हम आपके साथ हैं, ना कि इनके साथ। अब ज़ाहिर सी बात है अगर उन्होंने तवाइफ़ों का साथ दे दिया तो नवाबों की शामत आ गई।
हम्म। हम्म।
तो इस वक्त पावरफुल तो ब्रिटिशर्स हैं, तो उन्होंने अपनी औकात दिखा दी और कह दिया।
बिल्कुल। हमने ज़ोरावर को बहुत टाइम बाद देखा, ज़ोरावर बैठे हुए थे।
हाँ हाँ
मैंने बोला मैंने बोला तब से लेके अब तक चलो हैं ज़िंदा हैं, चलो गुड है यार।
आए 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 बिल्कुल बिल्कुल।
और आपके उनमें ज़ुल्फ़िकार साहब भी बैठे हुए हैं। तो मैं ये था कि ज़ुल्फ़िकार साहब उस फेवर में थे कि यार हाँ इनसे सबसे तवाइफ़ों से ख़त्म कर देना है कनेक्शन और कुछ नहीं होना चाहिए।
हम्म
तो मैंने कहा इनका तो वो तो सपोर्ट में होना चाहिए थे, क्योंकि मेरे ख्याल से खाली कौन आपके सपोर्ट में थे?
हम्म हम्म
वली वली थे सब कि भाई नहीं ऐसा नहीं करना चाहिए और ये वो, लेकिन ज़ुल्फ़िकार साहब भी वहाँ पे कहते थे कि नहीं ख़त्म, कनेक्शन ख़त्म करें।
जी जी। तो अब जब जी अब जब ये आपका उन दोनों का अब जब ये उन्होंने फ़ैसला कर ही लिया है कि उन्होंने तवाइफ़ों के पास नहीं जाना, heeramandi को सूना कर देना है, तो अब आप देखते हैं कि heeramandi पे जो है वो चादरें वादरें कपड़े वपड़े चढ़ाना शुरू हो गए थे तबलों वबलों पे, और एकदम बंद होने वाला है, छम्मे जो है वो एकदम धीमी सी बुझाई हुई थी।
हम्म। हम्म। हाँ जी। हाँ जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
फरीदन और मलिका जान जो है वो एक साथ हो चुके हैं,
हाँ, उससे पहले ये भी होता है कि इसलिए भी वो सब बंद हो रहा है क्योंकि आपकी बिब्बो जान ने आपका हेंडरसन, क्या नाम था हेंडरसन आई जी थे, उनको कत्ल कर दिया है, तो ऑब्वियसली वो चीज़ आ गई कि यार ये फिर heeramandi की तवाइफ़ें भी इसमें मिली हुई हैं और बगावत कर रही हैं।
आईजी जो थे। और दूसरी चीज़ है कि वो उनको ये भी सुनने में आया था और ये दिखाया भी गया कि उन्होंने रेबल्स को अपने महल के अंदर जगह दी है रहने के लिए।
हाँ, वो तो लेकर आई ना, हाँ लेकर आई थी और फिर उसके बाद लेके गए सारा।
हाँ, तो heeramandi बदनाम हो चुका था इस सेंस में कि भाई ये लोग बागियों के साथ हैं।
हाँ। हाँ, तो वो भी चीज़ थी जिसकी वजह से अब ये कि नवाबों ने भी कनेक्शन ख़त्म किया और बिल्कुल फरीदन और मलिका जान उनका वो सॉफ्ट कॉर्नर एक डेवलप बॉन्ड बन गया। इवन दो जब फरीदन जा भी रही होती है उनको रिकॉल होता है कि यार यहीं पे अम्मा मेरी जो थी उनको लटकाया था।
हम्म, लटकाया गया था।
मैंने कहा शायद अब उसको कुछ होगा, रिवेंज लेगी, लेकिन ये कि वो साथ ही मिल गए हैं और साथ मिल के सब चीज़ें हर चीज़ कर रही हैं और बिब्बो जान को हो गई है सज़ाए मौत सुना दी है।
हम्म हम्म बिल्कुल, वो भी बड़ा अच्छा सीन था कि सब फिर निकलते हैं अपने हक के लिए, सारी तवाइफ़ है कि भाई, क्योंकि बीबो को जो है उस वक्त फांसी दी जा रही थी उसी दिन, तो सारा पूरा काफिला निकलता है।
हाँ। हाँ, तीन चीज़ें हाँ तीन चीज़ें होती हैं। एक उस, उस साथ तीन चीज़ें, एक हो रही थी बिब्बो जान को फांसी, दूसरी ये साई आपकी वाइफ है heeramandi की सब में हो गए थे कि हम लोग निकलेंगे और ठीक है और सपोर्ट में, और तीसरा जो था कार्टराइट हॉर्नी हुआ था।
यस, फांसी, बिल्कुल बिल्कुल। आलम, जी जी, आलम, उसने कहा कि मुझे आलम ला के दो और मैं अब
हाँ, अच्छा मुझे समझ नहीं आई इस चीज़ की, ठीक है कार्टराइट उसको पता है कि यार ये तवाइफ ने अभी इसने बिब्बो जान ने मारा उसको, ठीक है, और बिब्बो जान की ही बहन है वो, वो अपना, तो वो उसको क्यों बुला रहा है?
हम्म। बहन है। आलम।
और ये भी नहीं कि वो किसी उसके लिए बुला रहा है कि मैं इसके साथ कुछ बुरा करूँगा या इसको मारूंगा, वो बना रहा है अपने उसके लिए ही, तो वो क्यों बुला रहा, ठीक है।
हम्म। हम्म।
तो ये एक मुझे समझ नहीं आया कि इस पॉइंट पे बनता नहीं हूँ कि अभी पता चला यार किस तरीके से ये सारे रेबल हुए हुए हैं और हर चीज़ कर रहे हैं। और दूसरी ये चीज़ कि उस रात में जब इतनी चीज़ें हो रही हैं कि वो सारा पूरा पूरा टोली निकली हुई है, ठीक है, heeramandi से, उसकी सजाए मौत है, उस रात उसने बोला कि नहीं मुझे एक प्राइवेट टाइम चाहिए उसके साथ, क्यों?
हम्म हम्म।
उसी रात क्यों?
मेरे ख्याल से पहले रीज़न तो मुझे लगता है कि शायद कार्टराइट को ये लगता है कि तमाम तवाइफ़ें हैं जो जितनी भी है उनका कोई एक मॉरल तो कोई इनकी वैल्यूज़ होती नहीं है, ठीक है, ये लोग बिकाऊ होती हैं। तो इसलिए उसने उस्ताद जी के थ्रू जो है कीमत लगाई कि भाई ये मैं कीमत दूंगा, आती है कि नहीं। उस्ताद जी ने कीमत ली।
लेकिन वही ये भी नहीं कि उसमें स्पेसिफिक यही चाहिए।
हाँ, क्योंकि उन्होंने उसको जेल में रखा होगा ना, तो उनको थोड़ा सा अट्रैक्शन हो गई होगी।
जेल में रखा, उसको यही पता है कि ताजदार की क्या कहते हैं निकाह होने वाला था, तो ये भी पता है और ये भी पता है कि मैंने ताजदार को मारा है, कि मैंने ही ताजदार को मारा है, ठीक है, ये बिब्बो जान की बहन है जिसने आईजी को मारा है, ये मलिका जान की बेटी है जिसके साथ मेरा फड्डा है, मैं उसी को बुला रहा हूँ, तो सेंस बनती नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। शायद इस चीज़ से इनको किक मिले। हाँ, खतरों के खिलाड़ी हैं वो।
और चलो बुलाना, चलो बुला लिया, जिस दिन बुलाया मुझे उसकी सेंस नहीं बनती कि यार उस दिन इतनी चीज़ें हो रही हैं, ठीक है, पूरे लाहौर में ये गहमा गहमी मची हुई है चीज़ है कि वहाँ पूरा सब निकल रहे हैं, यहाँ चीज़ें हो रही है, लेकिन उनको था कि मैं अभी अभी इसी पॉइंट पे।
हाँ। हम्म। इसी पॉइंट में मैं सब करना चाहता हूँ और उनके साथ ही हो गया जो करना चाह रहे थे।
हाँ जी, तो उन्होंने उस्ताद जी को यूज़ किया, उस्ताद जी को बोला कि लेकर आओ, उस्ताद जी कहते हैं बेटा बेटा गन पकड़, तू ही कर सकती है।
हाँ। उस्ताद जी ने वहाँ से भी कमाए पैसे वैसे जाते जाते।
हाँ जो बात है, उन्होंने बोला बेटा कि गन पकड़, सारे बदले ले, बिब्बो जान का ही बदला ले, ताजदार का ही बदला ले, मलिका जान का ही, मलिका जान का ही बदला था, और आलम ले लेती है बदला और आलम कर देती है कार्टराइट का एंड।
हाँ। हाँ। बाप का, भाई का, बहन का, सबका बदला लेगा तेरा फैज़ल, तेरा आलम। हाँ बिल्कुल। बिल्कुल ऐसा ही है। और फिर इस तरीके से आपकी वेब सीरीज़ जो है इख्तिताम हो जाती, कुछ एंड्स में बचा है।
बिब्बो बिब्बो जान का भी एंड हो जाता है। हाँ नहीं यही था एंड के फिर एक वॉइस ओवर चलता है कि भाई इस तरीके से सारा ये लोग मिल गए थे, ये हुआ आज़ादी की जंग, वो उनको लगा।
हाँ। हाँ, लेकिन एक जो है वो कश्मकश अभी भी उन तवाइफ़ों की थी, क्योंकि सोशली उनको एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा था, क्योंकि या तो वो इस साइड होती या उस साइड होती, लेकिन वो कोई इनको एक्सेप्ट करने के तैयार नहीं था, क्योंकि माशरे में कदम कैसे रखे, कौन उनको नौकरियां देगा, कौन उनको काम देगा, उनका नाम ख़राब हो चुका था।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म।
तो उन्होंने जहाँ तक भी उन्होंने हेल्प की एक इंडिपेंडेंस के लिए, लेकिन खुद के लिए वो खुद को आज़ाद अभी तक नहीं कर पाई, उनको उनका मकाम नहीं मिला।
हम्म।
तो ये इनका एंडिंग एक मैसेज था।
बिल्कुल। तो उसमें अब वही बात आती है कि यार जब कंक्लूजन एक हो गया तो मुझे ये होता है कि यार बहुत सारी चीज़ें अभी भी लूज़ छोड़ गई कि यार बहुत सारे कैरेक्टर्स की स्टोरीज चल रही थी साथ साथ में, उनका कुछ हमें कंक्लूजन नहीं मिलता है। अब चलो वो अलग बात है, आप बोलो कि यार मेन फोकस ये स्टोरी बताना था तो इसको बता दिया, लेकिन ऑब्वियसली फिर उनको छेड़ना नहीं चाहिए था, ये चीज़ है।
हम्म।
साइमा वाली एक चीज़ थी।
और जो स्टोरी भी हुई है, ये समझ लें कि जो ऑब्जेक्टिव पहले पिछले एपिसोड में मैंने ये कहा था रिव्यू में भी कि ऑब्जेक्टिव जो था तवाइफ़ों का किरदार बताना था, किस तरीके से उन्होंने इंडिपेंडेंस हेल्प दी, वो सिर्फ लास्ट एपिसोड में प्रॉपर नजर आया।
हम्म। हाँ सिर्फ लास्ट में आया, सिर्फ लास्ट में आया।
स्टोरी तो मुझे ऐसा लगता है कि स्टोरी वहाँ से शुरू होनी चाहिए थी जब बीबो को जब कत्ल किया जाता है ना, हैंग किया, तब से असल स्टोरी शुरू होनी चाहिए।
हाँ। तो असल चोरी। अच्छा मुझे भी हुआ कि यार बिब्बो जान जो है वो छुप के सब चीज़ करती रहती है कि यार शायद ये लोग एक्सेप्ट ना करें, ये लोग से साथ ना हो, ये ब्रिटिश के साथ हैं, ये चीज़ है।
हम्म। हम्म।
लेकिन जब वो लेके आ रही है, छुपा रही होती है तो आ, मलिका जान कहती है नहीं उनको अंदर लेकर आओ, उनको तो कमरे में ठहलाओ, ये वो चोर थोड़ी ना है।
हम्म।
तो मुझे क्या इतना अगर उनका स्विच इतने जल्दी ही होना था कि हाँ बस ठीक है मैं भी साथ ही हूँ, तो फिर थोड़ा थोड़ा डेवलपमेंट आई होती ना तो होता कि यार कि पहले वो मना कर रही है नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए फिर ऐसा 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 सॉफ्ट हो रही है तो वो भी अचानक हो गई।
हम्म।
तो मैंने कहा बेबो जान इतना छुप के कर क्यों नहीं थी?
तो मेरे ख्याल से तो हाँ heeramandi का पहला एपिसोड जो है वो एपिसोड एट होना चाहिए था और उसके बाद से आपने आगे एपिसोड चलाने चाहिए थे।
हम्म।
लेकिन मैंने सुनने में यही आया कि heeramandi पार्ट टू भी संजय साहब जो है सोच रहे हैं।
यार मूवी आए तो ठीक है लेकिन पता नहीं मेरे ख्याल से होनी नहीं चाहिए। अच्छा रिस्पॉन्स तो ओवरऑल मुझे लगता नहीं आया है।
उस मेरे ख्याल से वो जितने भी लूज कैरेक्टर्स थे और जो भी उनको फीडबैक मिला शायद इसमें लोग पूरा करके सही से करें।
पता नहीं ताजदार दोबारा पैदा हो जाएगा आलमज़ेब से।
बिल्कुल ऐसा ही है।
यही होगा वही जैसे ज़ुल्फ़िकार साहब पास्ट प्रेजेंट में सेम थे वैसे ताजदार भी सेम हो गए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। एकता कपूर इंस्पायर्ड स्टोरी सब नए आ जाएंगे एक सेम शक्ल के साथ।
तो ये चीज़ें थी। खैर उसका भी जो आपका बल्ली था उसका भी उतना जो भड़काया था साजी ने कभी मलिका जान ने तुम्हारे साथ ये किया तुम उनके वफादार चीज़ मैंने कहा शायद वो कुछ बदला ले कुछ ठंडा हो गया।
हाँ। यूँ भड़क के ठंडा हो गया। अरे भाई।
<laughs> तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई यार लोग गर्म होके ठंडे हो गए वली साहब गायब हर चीज़ उन, उन्होंने भी फरीदन को छोड़ दिया।
हाँ।
इतना प्यार उनको वहाँ से भी हो गया था पहले बेबो जान से था बेबो जान को अचानक छोड़ दिया फिर फरीदन को अचानक छोड़ दिया। तो बहुत सारे बहुत सारे चीज़ें ऐसी हैं जो कि कंप्लीट हुई नहीं है।
एट एपिसोड पानी में गए छपाक।
ये हाँ <laughs> यही हुआ है।
तो ख़वातीन हज़रात ये था हमारा heeramandi का लास्ट एपिसोड का रिव्यू। यहाँ पर सीरीज़ के रिव्यूज़ का इख्तिताम होता है। बहुत जल्द एक नई सीरीज़ के साथ आपके सामने हाजिर होंगे। तब तक के लिए क्ले टीवी को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। आपसे जल्द होगी मुलाकात। Bye bye.
Like, share, and subscribe ClayTV and do not forget to click on the bell icon.